Shyam Kamal investments shares मार्च तिमाही में रेवेन्यू शून्य, फिर भी इस शेयर में लगा 20 परसेंट का अपर सर्किट, जाने details shyam kamal investments shares shyam kamal investments limited के शेयरों में शुक्रवार 2 जून को 20 परसेंट का अपर सर्किट लगा और शेयर बढ़कर चार दशमलव तीन आठ रुपये के भाव पर पहुंच गया। यह लगातार चौथा दिन है जब श्याम कमल इन्वेस्टमेंट्स लिमिटेड के शेयरों में तेजी के साथ बंद हुए हैं। इस दौरान इसके शेयरों में अब तक करीब 30 फीसदी की तेजी आ चुकी है। Shyam Kamal investments shares shyam Kamal investments limited के शेयरों में शुक्रवार 2 जून को 20 परसेंट का अपर सर्किट लगा और शेयर बढ़कर चार दशमलव तीन आठ रुपये के भाव पर पहुंच गया। यह लगातार चौथा दिन है जब श्याम कमल इन्वेस्टमेंट्स लिमिटेड के शेयरों में तेजी के साथ बंद हुए हैं। इस दौरान इसके शेयरों में अब तक करीब 30 फीसदी की तेजी आ चुकी है। कंपनी ने बीते 30 मई को आधिकारिक घोषणा की कि उसके बोर्ड ने कंपनी सेक्रेटरी और कंप्लायंस अधिकारी के रूप में आनंद लोहिया की नियुक्ति को मंजूरी दे दी है। श्याम कमल इन्वेस्टमेंट्स लिमिटेड ने मार्च तिमाही के नतीजे जारी करते हुए हाल ही में बताया कि मार्च और दिसंबर तिमाही दोनों में उसका रेवेन्यू शून्य रहा है। इसकी तुलना में पिछले वित्त वर्ष की इसी तिमाही में कंपनी ने सत्तर हजार रुपये का रेवेन्यू दर्ज किया था। मार्च तिमाही के लिए शुद्ध घाटा भी बढ़कर पंद्रह दशमलव छह नौ लाख रुपए हो गया, जो इसकी ठीक पिछली तिमाही में सात दशमलव पाँच दो लाख रुपए और एक साल पहले की इसी तिमाही में चौदह दशमलव आठ सात करोड़ रुपए था। पूरे वित्त वर्ष 2023 में कंपनी का रेवेन्यू शून्य रहा, जबकि इसके पिछले वित्त वर्ष में इसकी आय एक लाख रुपए रही थी। इसके अलावा इस वित्त वर्ष में कंपनी ने छब्बीस दशमलव दो पाँच लाख रुपए का शुद्ध घाटा दर्ज किया है, जबकि इसके पिछले वित्त वर्ष में इसने उन्नीस दशमलव छह शून्य लाख रुपए का मुनाफा दर्ज किया था। यहाँ यह ध्यान दिया जाना चाहिए कि कंपनी की वार्षिक रिपोर्ट में कहा गया है कि मार्च 2022 तक उसके पेरोल पर कोई स्थायी कर्मचारी नहीं था। चूंकि कंपनी की वित्तीय वर्ष 2023 की वार्षिक रिपोर्ट अभी जारी नहीं हुई है, इसलिए इस अवधि के दौरान कर्मचारियों के बारे में कोई जानकारी उपलब्ध नहीं है। कंपनी के रेवेन्यू में गिरावट को देखते हुए और कर्मचारियों की स्थिति को देखते हुए यह सवाल उठता है कि आखिर कंपनी ने वित्त वर्ष 2022 में कैसे मुनाफा दर्ज किया था। श्याम कमल इन्वेस्टमेंट्स लिमिटेड एक फाइनेंशियल सर्विस मुहैया कराने वाली स्मॉल कैप कंपनी है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बयासी में हुई थी। यह भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के पास एक रजिस्टर्ड एनबीएफसी के तौर पर फाइनेंस और इन्वेस्टमेंट सेवाएं मुहैया कराती है।